गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to study with neelam. आज है 24 जून और 24 जून के best top current affairs question और पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन के साथ हम आज का लेक्चर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, हुंडई मोटर इंडिया अपने ग्राहकों को नई कार खरीदने में मदद करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? देखिए भाई, नई कार खरीदने के लिए समझौता ऑब्वियसली किसी बैंक के साथ ही होगा, तो ये किसके साथ हुआ है? एच डी एफ सी बैंक के साथ हुआ है, जिससे आपकी लोन लेने में आसानी होगी और ऑन रो-, ऑन रोड जो प्राइस होगा उसमें भी एच डी एफ सी और हुंडई मोटर दोनों मिलके आपको कम, अ, कीमत पर कार दे सकते हैं। क्लियर है? चलिए तो प्लान बनाइए नई कार खरीदने का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस मनाया जाता है 23 जून को, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस। और राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस कब मनाते हैं हम लोग? आप लोग यूपीएससी और पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों को पता ही होगा, 21 अप्रैल को। कब मनाते हैं लोक सेवा दिवस? सिविल सर्विस डे मनाते हैं हम 21 अप्रैल को इंडिया में। और यूएनओ कब मनाता है? 23 जून को। क्यों मनाया जाता है लोक सेवा दिवस? लोक सेवकों के जो कार्य होते हैं उनके प्रति निष्ठा और सम्मान रखने के लिए और लोक सेवकों को अपने कर्तव्यों के प्रति जागरूक रखने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस देश के नागरिकता संशोधन अधिनियम में भारतीय महिला को विवाह करने के 7 साल बाद वहां की नागरिकता प्राप्त होगी? देखिए भाई, अभी इस प्रकार के एग्रेसिव जो भी काम कर रहा है नेपाल कर रहा है, है ना। पहले क्या होता था, अगर कोई नेपाली व्यक्ति से, नेपाली नागरिक से कोई भी भारतीय महिला विवाह करती थी तो विवाह के तुरंत बाद ही वो क्या कर सकते थे कि नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकते थे और उनको नागरिकता मिल जाती थी। लेकिन अब क्या कर दिया कि अब विवाह के 7 साल बाद उन्हें नागरिकता मिलेगी, जो महिला होगी उसे नेपाल की। तो ये नेपाल द्वारा संशोधित किया गया है। मैंने आपको कल ही बताया था, इन्होंने नेपाल ने 3 जगह पर कब्जा कर लिया है, उत्तराखंड के लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और, अ, काला पानी, 3 क्षेत्र थे, लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी, है ना। यहाँ के लिए क्या करने लगा है, अपना आकाशवाणी के माध्यम, वहाँ के आकाशवाणी के माध्यम से भविष्यवाणी करने लगा है मौसम की। और उत्तराखंड के पिथौरागढ़ का जो क्षेत्र है वहाँ पर इसने क्या बताया कि ये वाले क्षेत्र हमारे हैं। क्लियर है? चलिए बग-, बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन ने ITF international tennis federation men's panel में खिलाड़ी सदस्य के रूप में निम्न में से किन्हें चुना है? तो ये चुना गया है निक्की पुनाचा को, निक्की पुनाचा को।
निक्की पुनाचा को चुना गया है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन का मुख्यालय है आपका लंदन में। और इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? David Haggerty, David Haggerty. Okay, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इंडिया आइडिया समिट भारत और अमेरिका के बीच यह वार्षिक सम्मेलन किस क्षेत्र से संबंधित है? इंडिया आइडिया समिट जो होती है उसका क्षेत्र क्या है, किस क्षेत्र को लेकर होती है ये आइडिया समिट? तो ये होती है व्यापार से संबंधित है, व्यापार के लिए होती है। ठीक है, कब होगी? 20 से 22 जुलाई को ये आयोजित की जाएगी, 20 से 22 जुलाई के मध्य। ये भी याद रखिएगा, इंडिया आइडिया समिट का कौन सा संस्करण है? ये पैंतालीसवां संस्करण है। बात आई है अमेरिका की, तो अमेरिका की कैपिटल क्या है? Washington DC. वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है यहाँ के? Donald Trump. कौन से नंबर के प्रेसिडेंट हैं ये? तो ये हैं पैंतालीसवें नंबर के ही प्रेसिडेंट है अमेरिका के, पैंतालीसवें। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में टाटा पावर ने 100 मेगावाट सौर परियोजना विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया गया है महाराष्ट्र राज्य के साथ। किसके साथ समझौता किया गया है? महाराष्ट्र राज्य के साथ। टाटा पावर का मुख्यालय कहाँ पर है भाई? टाटा पावर का मुख्यालय मुंबई में है। ओके, टाटा पावर के सीई कौन है? सीईओ ये है प्रवीर सिन्हा। कौन है? प्रवीर सिन्हा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अमेरिकी बॉन्ड धारकों की सूची में भारत का कौन सा स्थान है? अभी हाल ही में अमेरिका द्वारा जो भारत, जो विश्व के जितने भी देश हैं, उन्होंने अगर अमेरिका के बॉन्ड धारक हैं उनकी लिस्ट जारी करी है, तो इस लिस्ट में भारत का स्थान कौन सा है? भारत का स्थान है बारहवां। भाई हमारे पास अमेरिका के एक सौ सत्तावन दशमलव चार अरब डॉलर, अमेरिकी एक सौ सत्तावन दशमलव चार अरब अमेरिकी डॉलर के क्या हैं? अमेरिका के सरकारी बॉन्ड हैं। तो इस लिस्ट में को पहले स्थान पर कौन रहा? ये रहा है जापान। जापान के पास कितने हैं अमेरिकी बॉन्ड? ये हैं बारह सौ छाछठ अरब अमेरिकी डॉलर। क्लियर है? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ध्यान रखिएगा। विद्याबेन शाह का हाल ही में निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो ये थी भाई सामाजिक कार्यकर्ता विद्याबेन शाह। क्या थी? सामाजिक कार्यकर्ता थी। ये कहाँ से थी? ये गुजरात से थी। और उन्नीस सौ बानवे में इन्हें पद्मश्री भी प्राप्त हुआ था। भारत का चौथा जो सम्मान है पद्मश्री, इन्हें प्राप्त हुआ था कब? उन्नीस सौ बानवे में। और राजकोट में इन्होंने 1940 में पहला बाल भवन भी स्थापित किया था। आपको ध्यान रखना इनका संबंध किस क्षेत्र से? सामाजिक कार्यों से है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
प्रधानमंत्री जन औषधि योजना का क्रियान्वयन कौन सा मंत्रालय करेगा? तो ये मंत्रालय करेगा अपना रसायन और उर्वरक मंत्रालय। देखिए भाई, प्रधानमंत्री जन औषधि योजना है, इसमें जो जन औषधि केंद्र होंगे उससे उच्च गुणवत्ता वाली जो दवाएँ हैं वो कम कीमतों पर सभी को उपलब्ध कराई जाएँगी। तो कौन सा मंत्रालय करेगा इसका क्रियान्वयन, मतलब इस योजना को संपन्न कौन सा मंत्रालय करेगा? तो रसायन और उर्वरक मंत्रालय से संपन्न करेगा। अब क्वेश्चन आता है रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? तो ये हैं डी बी सदानंद गौड़ा। कौन है? D B Sadananda Gowda. Okay, clear है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा ऑनलाइन क्लासेस पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया गया है? ये पूर्णतः प्रतिबंध लगाया है मध्य प्रदेश सरकार ने। और फिफ्थ फर्स्ट से लेके फिफ्थ क्लास तक प्रतिबंध किसने लगाया था ऑन क्लास ऑनलाइन क्लासेस पे? हमने लास्ट वीक ही पढ़ा था, ये कर्नाटक सरकार ने लगाया था। बात आई है मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल है। सीएम कौन है यहाँ के? शिवराज सिंह चौहान चौथी बार बने हैं। गवर्नर कौन है यहाँ के? लालजी टंडन है। ओके, बाकी आपको पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन में इसकी इंफॉर्मेशन है। बढ़ते हैं अपन आगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, मेरी मेहनत पसंद आ रही है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जो आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं उसके लिए थैंक यू सो मच. मुझे ऐसे सपोर्ट की मतलब उम्मीद नहीं थी, मुझे लगा था कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन जो सपोर्ट मुझे मिल रहा है उसके लिए थैंक यू सो मच. बढ़ते हैं हम पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन की तरफ। पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन, मई 2020 में इंटरनेट स्पीड के मामले में रिलायंस जियो टॉप पर रही है। यह रिपोर्ट ट्राई ने जारी की है, है ना, telecom regulatory authority of India. TRAI ने रिपोर्ट जारी की है कि सबसे बेस्ट इंटरनेट स्पीड कौन सी कंपनी की रही है, तो ये रिलायंस जियो की रही है। कब? मई 2020 में। माई स्पीड जो ऐप है उससे इंटरनेट की स्पीड को मापा है किसने? ट्राई ने। कौन से ऐप का यूज़ किया है? माई स्पीड ऐप को मापा है। ट्राई की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस को हुई थी। कब हुई थी? 20 फरवरी उन्नीस को ट्राई की स्थापना हुई थी। वर्तमान चेयरमैन कौन है ट्राई के? राम सेवक शर्मा। राम सेवक शर्मा। आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत मिजोरम सरकार द्वारा श्रमिकों को मुफ्त में चावल देने की घोषणा की गई है। कितने किलो चावल देंगे भाई? ये 10 केजी चावल देंगे प्रत्येक मजदूर को। कौन से मजदूरों को देंगे? वो मजदूर जो सरकारी निर्माण कार्यों में और प्राइवेट निर्माण कार्यों में लगे हैं। पुल बनाना, सड़क बनाना, स्कूल्स वगैरह या ऑफिस वगैरह की जो बिल्डिंग्स बन रही हैं उनमें काम करने वाले मजदूरों को क्या देंगे? 10 किलो चावल देंगे। मिजोरम की कैपिटल क्या है? आइजोल है। मुख्यमंत्री कौन है? जोरमथंगा है। और गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई हैं। याद रखिएगा। केरल की पहली महिला डीजीपी कौन थी?
आर श्रीलेखा थी ये, और नहीं है, ये आर श्रीलेखा बनी है, है ना, ध्यान रखिएगा, केरल की पहली महिला डीजीपी। इजराइल ने इजराइल ने रविंद्रनाथ टैगोर की एक सौ fifty nine, one fifty nine we वर्षगांठ के उपलक्ष्य में तेल अबीब सड़क का नाम बदल कर क्या कर दिया है? टैगोर स्ट्रीट कर दिया है। ये ध्यान रखिएगा, है ना। किस देश ने बदला है तेल अबीब सड़क का नाम? तो ये इजराइल ने बदला है। क्या नाम रखा है? टैगोर स्ट्रीट नाम रखा है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। देश का पहला गार्बेज क्लिनिक कहाँ पर खोला गया है? भोपाल में खोला गया है। ठीक है, यहाँ पर आकर आप अपना जो इलेक्ट्रॉनिक कचरा है उसको दे सकते हैं और उसके बदले में कुछ राशि आपको प्राप्त होती है। पूर्णतः सौर ऊर्जा से संचालित मध्य प्रदेश का गांव कौन सा है? बांचा गांव। किस जिले में है? बैतूल में। कर्नाटक के हुबली स्टेशन को सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा, बन रहा है मतलब सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा। ये कितने होगा? चौदह सौ मीटर का होगा। और अभी अगर वर्तमान कंडीशन पूछे तो कौन सा रेलवे स्टेशन है सबसे लंबा? गोरखपुर रेलवे स्टेशन है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। लखनऊ के चारबाग स्टेशन को, स्टेशन से देश का पहला हेल्थ एटीएम प्रारंभ किया गया है। ओके, देश का पहला हेल्थ एटीएम। और जो कोरोना वायरस की चेकिंग के लिए आत्मा था, जो आत्मा जो मशीन लगाई गई थी वो कहाँ लगाई गई थी? नागपुर स्टेशन पर। ठीक है, ऑटोमेटिक चेकिंग मशीन थी ये। देश का पहला fun zone Visakhapatnam railway station पर स्थापित किया गया है। फन जोन का मतलब होता है बच्चों के जो खेलने वेलने का जो पार्क होता है, वहाँ पर खिलौने वगैरह होते हैं और जो भी कुछ इक्विपमेंट या खिलौने होते हैं वो सब प्रोवाइड है। कहाँ पर? विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन पर बनाया गया है फन जोन। अमेरिका ने स्वयं को डब्ल्यू एच ओ से अलग कर लिया। ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से किन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से हाल ही में अमेरिका ने खुद को अलग किया। इससे पहले अमेरिका ने स्वयं को यूनिसेफ से भी अलग कर लिया था, तो ये भी आप ध्यान रख, नहीं सॉरी यूनिसेफ नहीं, यूनेस्को से अलग कर लिया था। क्यों अलग कर लिया था यूनेस्को से? क्योंकि यूनेस्को में फिलीपींस को एक अलग देश के रूप में मान्यता दी गई थी। ठीक है, फिलिस्तीन, फिलिस्तीन को एक अलग देश के रूप में मान्यता दी गई थी और वहाँ की कुछ धरोहरों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के पर सुरक्षित करने के लिए शामिल किया गया था। ठीक है, तो इसलिए अमेरिका ने यूएस यूनेस्को का भी फंड बंद कर दिया था और अब डब्ल्यू एच ओ का भी फंड बंद कर दिया। डब्ल्यू एच ओ के बारे में आप लोग जानते हैं, इसने चीन के साथ रहकर जो कोविड नाइन्टीन से जुड़ी हुई बेसिक इन्फॉर्मेशन थी उसको क्या करा, शेयर नहीं करा पूरे विश्व के साथ, और चाइना से निकल कर पूरे विश्व में लोग गए, जिससे क्या हुआ, ये कोरोना वायरस आज बहुत बड़ी महामारी के रूप में फैल चुका है। अमेरिका में राजदूत कौन है? भारत के राजदूत कौन है अमेरिका में? ये हैं तरनजीत संधू। देखिए यहाँ पर राजदूत और आपका होता है हाई कमीशन, है ना, उच्च आयुक्त, दो शब्द यूज होते हैं, उच्च आयुक्त।
उच्चायुक्त तो कहाँ होते हैं? हाई कमीशन वहाँ होते हैं जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं या वो कंट्रीज़ जो ब्रिटेन की गुलाम रही हैं। जैसे भारत का कोई व्यक्ति, भारत के जो राजनयिक होंगे वो अगर ब्रिटेन में जाएँगे तो हम उन्हें क्या बोलेंगे? उच्च आयुक्त बोलेंगे, हाई कमीशन बोलेंगे। और वही राजनयिक अगर अमेरिका में जाता है तो हम उसे क्या बोलते हैं? एम्बेसडर, है ना। तो ये क्या होता है, इसका डिफरेंस यही है। रहा तो अमेरिका भी है ब्रिटेन का गुलाम, लेकिन वो राष्ट्रमंडल का सदस्य नहीं है। जो राष्ट्रमंडल ऑर्गेनाइजेशन है उसका मेंबर अमेरिका नहीं है। तो अपन क्या बोलेंगे, अमेरिका में राजदूत होंगे और ब्रिटेन वगैरह में जाएँगे तो क्या कहलाएँगे, उच्चायुक्त या हाई कमीशन। तो आपको याद रखना है तरनजीत सिंह संधू। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अन्नपूर्णा और आपूर्ति पोर्टल यूपी सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए थे। ये जो प्रवासी मजदूरों को दिक्कत आ रही थी खाने पीने की, उसके लिए। प्रवासी आयोग का गठन यूपी सरकार द्वारा किया गया। प्रवासी आयोग का मतलब है यूपी सरकार ने अपने सभी मजदूरों के लिए डाटा कलेक्ट किया है। अब इस डाटा के बेस पर ये जो आयोग है, ये आयोग वहीं पर यूपी में ही रोजगार सृजन करेगा और इनका एक मजबूत डाटा होगा, जिससे इन श्रमिक वर्ग के लिए योजनाएँ बनाने बनाने में आसानी सरकार को होगी। याद रखिएगा, पहला राज्य जिसने प्रवासी आयोग का गठन किया है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। इलाहाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है भाई वर्तमान में? गोविंद माथुर हैं। देश का पहला हाथी अस्पताल कहाँ पर है? मथुरा में है। नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी कौन है? भंडारी है। क्यों अभी रही चर्चा में? क्योंकि इन्होंने नागरिकता संशोधन बिल पर भी हस्ताक्षर किए। और दूसरी चीज, नेपाल ने जो उत्तराखंड के पिथौरागढ़ के क्षेत्र को अपने नक्शे नक्शे में दिखाया है, उस नक्शे को भी इन्होंने नवीन नक्शे को मंजूरी दी थी। अगला पॉइंट देखते हैं, सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है? काठमांडू में है। दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन, ठीक है, सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है? आपका काठमांडू में है, नेपाल में। भारत में मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से लिए गए। भारत में मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए? अमेरिका के। अमेरिका के केंद्रीय बैंक का नाम क्या है? Federal reserve bank. देखिए भाई क्या होता है, जो बैंकिंग क्षेत्र के बैंकिंग की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उनको पता होना चाहिए कि जब फेडरल रिजर्व बैंक अपने repo rate, reverse repo rate में परिवर्तन करता है तो ये पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। इसलिए ये बैंक जब भी कोई मौद्रिक नीति में परिवर्तन करता है तो ये चर्चा में रहता है। तो आपको पता होना चाहिए कि फेडरल रिजर्व बैंक किस देश का है, अमेरिका का। अलास्का को अमेरिका ने रूस से कब खरीद लिया था? 1967 में। अगर आप अमेरिका और रूस का मैप देखें तो दोनों के बीच में बॉर्डर अलास्का से ही बनती है। ओके, नेपाल वर्ष 2021 की जनगणना में एलजीबीटी समुदाय को भी शामिल करेगा।
एलजीबीटी समुदाय का आपको पता ही होगा, लेस्बियन जो होते हैं और जो भी कोई अलग अलग होते हैं जिनको होमोजेनियस मतलब एक एक ही समान प्रकृति के लोगों में सेक्सुअल रिलेशन, तो ये एलजीबीटी समुदाय को पहली बार कौन शामिल कर रहा है जनगणना में? नेपाल कर रहा है। नेपाल में भारत के राजदूत कौन है? ये हैं विनय मोहन पात्रा। कौन है? विनय मोहन पात्रा, याद रखिएगा। अभी देखिए चर्चा में है, विवाद चल रहा है तो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। एक और कल ही की न्यूज़ क्या आई है भाई, जो भारत है उसने पाकिस्तान में जो उसका एम्बेसी है वहाँ पर 50% जो अपना स्टाफ था पाकिस्तान में, वहाँ भी 50% स्टाफ कम कर दिया और जो दिल्ली में पाकिस्तान का जो एम्बेसी थी वहाँ से भी 50% अधिकारियों को ही रखने की अनुमति दी गई है, बाकी सबको ही डिपोर्ट कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि पहली बात ये थी कि अपने दिल्ली में पाकिस्तान के लोग जासूसी करते पकड़ाए गए थे दो अधिकारी, तो हमने वियना कन्वेंशन, वियना कन्वेंशन क्या है भाई, वियना कहाँ की कैपिटल है? ये ऑस्ट्रिया की कैपिटल है। तो यहाँ पर सम्मेलन हुआ था यूएनओ का, इसमें सहमति बनी थी कि भाई जो राजदूत होते हैं, जो उच्चायुक्त होते हैं, उनका सभी देश सम्मान करेंगे, उनके साथ कोई भी क्रिमिनल केस नहीं चलेगा, कोई भी गैरकानूनी काम उनके साथ नहीं किया जाएगा, उन्हें हिरासत में नहीं रखा जाएगा, उन्हें वहाँ के कानून से छूट होगी। जो भी कोई अगर वो अपराध करते हैं तो वो जिस देश के हैं उन्हें वहाँ सज़ा मिलेगी, वहीं उन पर कोई कानूनी कार्यवाही होगी, कानूनी प्रक्रिया उस देश में नहीं होगी। लेकिन पाकिस्तान ने क्या है, क्या किया है, वियना कॉन्वें कॉन जो कन्वेंशन है उसका उल्लंघन किया है। हमारे दो जो एम्बेसी के मेंबर थे पाकिस्तान में, इन्होंने उनके ऊपर पहले जानबूझकर कार एक्सीडेंट करवाया और कार एक्सीडेंट करवाने के बहाने से कि ये जो एम्बेसी के अधिकारी इन्होंने कार से एक्सीडेंट किया है तो उसके ऊपर केस चलाया और उनको 17 से 18 घंटे समथिंग कहाँ रखा, पुलिस स्टेशन में रखा, जो कि वियना कन्वेंशन का क्या है, उल्लंघन है। इसलिए भारत सरकार ने कठोर कदम उठाते हुए क्या किया है, अपने 50% मेंबर को वहाँ से बुला लिया है और 50% मेंबर ही अब पाकिस्तान की एम्बेसी में रहेंगे और यहाँ से 50% जो कर्मचारी थे उनको वापस पाकिस्तान रिपोर्ट कर दिया है। क्लियर है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। माय लाइफ माय योगा प्रतियोगिता किस मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है? आयुष मंत्रालय। क्या है भाई इस प्रतियोगिता में? इसमें क्या है, आपको योगा से योगा और आपकी लाइफ में जो चेंजेस हुए हैं, है ना, उसकी 2-3 मिनट की वीडियो बनाकर शेयर करनी है, जिसकी बेस्ट वीडियो होगी उसे प्राइज मिलेगा। हाल ही में इस मंत्रालय ने योग को बढ़ावा देने के लिए, आयुष मंत्रालय है ये, आयुष मंत्रालय ने योग को बढ़ावा देने के लिए किन को चुना है भाई? अनुष्का शर्मा जी को। ये अब आपको करके बताएँगी कि भाई योग को कैसे करते हैं, योग के गुण क्या होते हैं, ये सभी अनुष्का शर्मा ध्यान रखिएगा। आयुष मंत्रालय के मंत्री कौन है भाई? आयुष मंत्री कौन है? ये हैं यशोपद नायक। इनका लोकसभा क्षेत्र क्या है? उत्तरी गोवा। लोकसभा क्षेत्र का है, कहाँ से चुनकर आए ये? उत्तरी गोवा से। नाम याद रखिएगा, यशोपद नायक। एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर कौन है भाई? मानुषी छिल्लर। 2017 की मिस वर्ल्ड है, याद होगा आप लोगों को। 2017 में ये मिस वर्ल्ड बनी थी मानुषी छिल्लर। चलिए बढ़ते हैं अगले। टेनिस का फेड कप जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बनी है सानिया मिर्जा। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम्स में। दिया मिर्जा यूएनईपी की गुडविल एम्बेसडर हैं, इनका कार्यकाल 2022 तक बढ़ा दिया गया है, है ना। गुड यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर है? United Nation Environment Programme. UNEP का फुल फॉर्म क्या है? United nation environment programme. इसका मुख्यालय कहाँ है? नैरोबी। नैरोबी कहाँ? केन्या में। ओके, नैरोबी केन्या। याद रखिएगा, गुडविल एम्बेसडर कौन है? दिया मिर्जा। विश्व का पहला देश जिसने बाघों की संख्या को दुगना किया है कौन है? नेपाल है विश्व का पहला देश। दूसरा देश कौन है? हमारा प्यारा भारत दूसरा देश बन गया है। श्रमिकों को रोजगार देने के लिए यूपी स्टार्टअप फंड सिडबी के साथ उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रारंभ किया है। आपको याद रखना है, यूपी स्टार्टअप फंड किसके साथ किया यूपी सरकार ने? सिडबी के साथ। सिडबी का मुख्यालय कहाँ पर है? लखनऊ में। ये मैंने आपको कल ही बताया था। और इसके हेड कौन है वर्तमान में? मोहम्मद मुस्तफ़ा। कौन है? मोहम्मद मुस्तफ़ा। किन को रोजगार देने के लिए? श्रमिकों को रोजगार देने के लिए। हाल ही में Facebook द्वारा किस स्वीडिश मैपिंग कंपनी का अधिग्रहण कर लिया गया है? तो ये कर लिया गया है मैपिलरी का, याद रखिएगा इसे। ओके, मैपिलरी का अधिग्रहण किया था Facebook ने मैपिंग के लिए। बाल श्रमिक विद्या योजना किस सरकार द्वारा प्रारंभ की गई थी? यूपी सरकार द्वारा। ये हम देख चुके हैं 12 जून को बाल मजदूरी के खिलाफ जो दिवस मनाते हैं उसी दिन यूपी सरकार ने घोषणा की थी। मनरेगा के तहत सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला राज्य कौन सा बन गया है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से पहले कौन था? छत्तीसगढ़ था। सीजी। मुजफ्फराबाद, गिलगित बल्तिस्तान क्षेत्रों के लिए भारत द्वारा मौसम भविष्यवाणी की जाने लगी है, जो पाक अधिकृत कश्मीर में आता है। क्षेत्र आपको ध्यान में रखना है, मुजफ्फराबाद और गिलगित बल्तिस्तान। आईआईटी कानपुर ने कोविड 19 महामारी से लड़ने के लिए हर दिन कितने मास्क बनाने का किया प्रारंभ कर दिए? पच्चीस हजार मास्क बनाएँगे और ये एम नाइन्टी फाइव होंगे, sorry N ninety five mask होंगे और एन नाइन्टी नाइन जो क्वालिटी होगी उनकी क्वालिटी वो रहेगी कौन सी? एन नाइन्टी फाइव और एन नाइन्टी नाइन मास्क की, याद रखिएगा। आईआईटी मंडी ने आईआईटी मंडी ने किसानों की आय में वृद्धि के लिए हर्बल इन्फ्यूजन तकनीक में वृद्धि की है। मतलब जो फर्टिलाइज़र होगा उसका अधिक से अधिक यूज़ कैसे किया जाए, है ना, जो अपना बायो फर्टिलाइज़र है उसका और औषधि पौधों का, तो हर्बल इन्फ्यूजन तकनीकी में वृद्धि की है। हुंडई कंपनी साउथ कोरिया की कार कंपनी है। कहाँ की कार कंपनी है हुंडई? ये साउथ कोरिया की है। मारुति कार कंपनी ने करूर वैश्य बैंक के साथ समझौता किया है। इस समझौते के अनुसार मारुति कार की जो भी ऑन रोड कीमत होगी उतना लोन आपको मिलेगा। कौन देगा मारुति कार खरीदने पर? करूर वैश्य बैंक देगा आपको उतना ही लोन। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। एचडीएफसी बैंक की स्थापना कब हुई थी? बहुत चर्चा में रह रहा है ये, उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। एचडीएफसी बैंक के एमडी सीईओ कौन है? आदित्य पुरी है। कौन है? Aditya Puri. Asian development outlook report 2020 में एशिया की जीडीपी ग्रोथ रहने का कितने का अनुमान लगाया है भाई? 0.1% रहने का अनुमान लगाया गया है। रिपोर्ट ध्यान रखिएगा आप लोग। कौन जारी करता है? एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी जारी करता है। कहाँ मुख्यालय है इसका? मनीला फिलीपींस में है। चलिए बढ़ते हैं अगले। भारत की जीडीपी एशिया एडीबी ने भारत की जीडीपी कितने रहने का अनुमान लगाया है? माइनस चार परसेंट का अनुमान लगाया, जबकि वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए कितने परसेंट? पाँच परसेंट रहने का अनुमान लगाया है जीडीपी का। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। हर्षवर्धन कौन है ये भाई? हर्षवर्धन जी ये हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, को डब्ल्यू एच ओ की कार्यकारी समिति का अध्यक्ष चुना गया है। विद्याबेन शाह 1970 में दिल्ली नगर पालिका परिषद की प्रमुख बनने वाली पहली गैर सरकारी सदस्य थी। अभी हम लोगों ने ऊपर पढ़ा था, ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थे जिन्हें उन्नीस सौ बानवे में क्या प्राप्त हुआ था? पद्मश्री पुरस्कार। तो इनसे जुड़ा हुआ एक फैक्ट ये भी है, ध्यान रखिएगा। राजेंद्र गोयल का हाल ही में निधन हुआ। इनका संबंध क्रिकेट से था। ये क्या थे भाई? क्रिकेटर थे राजेंद्र गोयल और स्पिनर थे। क्या थे? स्पिनर। यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप को कौन सी जल संधि जोड़ती है? जिब्राल्टर जल संधि जोड़ती है। रूस में आयोजित होने वाली पिचहत्तरवीं ऐतिहासिक विक्ट्री परेड में भारत के रक्षा मंत्री पहुँचे थे। कौन? राजनाथ सिंह। इन्होंने शामिल हुए थे भाई ये इसमें। फ्रेंड्स ये था वीडियो का एंड। कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए और अपना सपोर्ट कंटिन्यू रखिए। Thanks for watching and thanks for listening this video.